स्वागती दोस्ता आप सभी को टेकिराच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi 3S Prime या फिर इसी भी Redmi Mobile में अपने कैमेरा को आप कैसे सेटिंग को रिसेट कर सकते हो यानि कि दोस्तों यहाँ पर हम जो है अपने कैमेरा का सेटिंग जो होता है उसे हम छेटखानी कर देते हैं और हमें समझ में नहीं आता है कि क्या गड़बड हो गया है तो यह कि इसमें आप अपना कैमेरा सेटिंग को रिसेट कर दीजेगा क्या होता है कि उसके बाद में आपका camera का problem सारा solve हो जाता है तो दूस्तों यहाँ पर क्या करना होगा दो तरीका में आपको बताऊंगा सबसे बेले तो आप अपना camera को खोल लिजे उसके बाद में सबसे उपर right side में आपको side bar पर click करना है उसके बाद में settings पर जाना है और एकदम नीचे आपको यहाँ पर restore default setting आपको दिखाए देगा यहाँ पर click करना है OK कर देना है आपका camera जो company से setting आता है उसमें आपका यहाँ पर setup हो जाएगा तो यह देग आपको यह option पर दोड़ना है तब आपको क्या करना है आपको सबसे पहले तो स्टोरेच पर जाना है ठीक है basically मेरा mobile में यहीं पी मुझे show कर रहा है सबसे पहले आपको force stop कर देना है उसके बाद में clear data पे click कर देना है clear all data कर देना है यह करने के बाद में दोस्तो आपको permission पे जाना है एप permission पे और यह सारा permission आपको allow कर देना है ठीक है उसके बाद में दोस्तों जाके आपका जो कैमेरा है वो रिसेट हो जाएगा यहीं से, सेटिंग्स पे, आपका कैमेरा पे नहीं जाके आप यहीं से कर सकते, एप मैनेजमेंट से, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आयोगा, थैंक्स पूराचिंग